जैसा कि आप जानते हैं, हम चुनावी दौरे पे हैं, जो कि प्रखंड के क्षेत्र संख्या तीस। आज हम ज़िला परिषद का क्षेत्र संख्या तीस का सर्वे किए, लोगों से बाइट लिए, महिला से बाइट लिए, पुरुष से बाइट लिए अलग अलग जाके, जगह जाके अलग अलग मोहल्ले समाज में। तो तो हम ये कहेंगे कि मोहम्मद मंज़र आलम का नाम जो हमको सुनने में आया कि वो सोशल वर्क में बहुत ज़्यादा एक्टिव है, समाज के बीच में रहते हैं, किसी आपदा में, किसी मुसीबत में लोगों, खासकर महिलाएं जो बोलती है, घर आंगन की हमारी महिलाएं, उन्होंने इनकी बहुत तारीफ़ करी है। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
मैं सबसे पहले आप सबका, आपके पूरी टीम का स्वागत करता हूँ और आप चल कर के आए हैं, बहुत ज़्यादा आप लोग मेहनत रहा, उसके लिए एक बार फिर मैं दिल से आप लोगों का स्वागत करता हूँ। मेरा मुद्दा, आपने कहा कि क्षेत्र में, मुझे पता भी नहीं है आप क्षेत्र क्षेत्र का संरक्षण करके आए हैं, मुझे बहुत खुशी हुआ कि आपके रिएक्शन क्या है, नहीं मुझे इतनी पता भी पब्लिक क्या कहा है, लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि पिछले मैं लगातार तीन सालों से क्षेत्र में घर घर जा कर के जो भी समस्याएं रही हो, मैं जहाँ तक हल कर हल कर सका वहाँ पे किया। और मैं अपने तरफ से जिसको राशन पानी लॉकडाउन के दौरान मैंने देने का काम किया, लोगों को जहाँ घर जला जला हुआ वहाँ पे मदद किया, पुल पुलिया जहाँ पे छोटे छोटा पुल पुलिया तो वहाँ मिट्टी भी डलवाया और कई जगह ऐसे काम किया, कितने ने राशन कार्ड बनवाया, कितना पहचान पत्र बनवाया और कि कोई भी सात पंचायत करीब करीब चौबीस पच्चीस गांव है, इन गांवों में तकरीबन तकरीबन किस कोई कुछ ना कुछ मैं काम कराया अपने लेवल से और इसी का मुझे इनाम अब मिलना चाहिए और उम्मीद में रखता हूँ मैं कि जो आने वाले आठ तारीख को जो मतदान करने के लिए लोग जाएंगे और अपने क्षेत्र के लोगों से मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तरफ थोड़ा सा रुझान हो और मुझे उस लायक समझे ताकि मेरे हाथों को मजबूत करे और ताकि मैं क्षेत्र में जो भी समस्याएं हैं सारे समस्याओं को मैं आराम से हल कर सकूं और ईमानदारी से करा सकूं।
बहुत अच्छी बात है। एक चीज़ और आपसे जानना चाहेंगे कि आप पंचायत में ये ज़िला परिषद में जो चुनाव लड़ रहे हैं, इस क्षेत्र की जनता का सपोर्ट कितना प्रतिशत आपको?
देखिए, मैं तो जितना सात पंचायत में तकरीबन तकरीबन सारा गांव एक साथ एक ही मत है कि मोहम्मद मंजर आलम को बनाना है जिला परिषद और उनका कहना है। और उसके साथ साथ मैं भी ये भी एक्सपेक्ट करता हूँ कि करीब करीब अस्सी परसेंट लोग मेरे फेवर में है कि टेबल लैंप छाप पे बटन दबाना है। मेरा क्रमांक संख्या पंद्रह पे है मशीन में, ईवीएम मशीन में, और मुझे सपोर्ट करेंगे पूरा उम्मीद है। और सपोर्ट करने बाद मेरा विज़न है कि क्षेत्र में पहला विज़न है कि शिक्षा व्यवस्था मेरा शुरू से रहा है कि हमारा जो क्षेत्र का शिक्षा व्यवस्था डमाडोल है, स्कूल है, स्कूल में पढ़ाई लेवल से कुछ नहीं है, मैं उसको ठीक कराना चाहता हूँ। और दूसरा मेरा मिशन है कि जो स्वास्थ्य सेवा है वो यहाँ पे उपलब्ध नहीं है हमारे क्षेत्र में। मैं उसको हर पंचायत में या दो पंचायत मिला करके एक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बने, ताकि गरीब लोग, अमीर लोग और बूढ़ा हमारे माँ और बहन हैं जो परेशान हो जाते हैं इलाज के लिए, वो आराम से फ्री में इलाज करा सके। तीसरा मुद्दा मेरा है किसानों के लिए सिंचाई व्यवस्था यहाँ पे नहीं है और सिंचाई व्यवस्था मैं उपलब्ध कराना चाहता हूँ। चौथा, एक गांव से दूसरी गांव जाने वाली जितनी सड़कें हैं वहाँ पे बहुत ख़राब स्थिति है, उसको सही करवाना चाहता हूँ और नया भाई निर्माण जहाँ ज़रूरत है वहाँ करवाऊँगा। और पांचवा है कि मैं अपने क्षेत्र में पंचायत भी पंचायत या दो पंचायत मिला करके एक मवेशी के लिए हॉस्पिटल करना चाहता हूँ, ताकि गरीब लोग अपने जानवरों का इलाज करा सके। मेरा ये विज़न है, पहला प्राथमिकता है मेरे जीतने के बाद ये रहेगी।
बहुत अच्छी बात है। एक चीज़ और जानना चाहेंगे, चुनावी सफ़र आपका कैसे शुरू हुआ, कैसा कैसे लगा आपको कि इस क्षेत्र में युवा बढ़ चढ़ के आगे आ रहे हैं और बहुत जगह से कामयाबी भी हासिल कर रहे हैं, बहुत कम उम्र के नौजवान भी आज प्रतिनिधि के रूप में इस बार उभर रहे हैं, तो आपका चुनावी सफ़र, राजनीतिक सफ़र कैसे शुरू हुआ, कैसे मन में आया कि समाज में अब जागरूकता लाना ज़रूरी है, इसके बारे में बताइए।
देखिए, सबसे पहले मैं बता दूं आपको, थोड़ी सी जानकारी देता हूं अपने अपने क्षेत्र के लोगों को आपके माध्यम से कि मैं दिल्ली के अंदर जो है पहले वहाँ पे अपना फर्स्ट क्लास से लेकर के ग्रेजुएशन तक किया और वहीं से मेरा वहीं से मेरा जो वो रहा है कि पॉलिटिकल लाइन के जहाँ तक रुचि रहा वहीं से मेरा, और रुचि रहने के साथ साथ जो है वहाँ पे मैंने काफ़ी काम वर्क किया और वहाँ पे काम किया। उस थोड़ा सा यहाँ काट दीजिएगा। तो सोशल जो एक्टिविटीज़ है वह मैंने दिल्ली से करना सीखा है। शीला दीक्षित के साथ मुझे जब वो गवर्नमेंट थी, सीएम रही, उसके साथ मुझे काम करने का अवसर मिला और उसके बाद अपने अरविंद केजरीवाल अभी प्रेजेंट सीएम है, उसके साथ मैंने काम किया, तो एक्सपीरियंस मुझे वहीं से है। तो वो चीज़ मैं अपने गांव जब आया मैं तो वहाँ देखा, संरक्षण किया, तो मुझे लगा कि जो मैंने वहाँ सीखा है अपने गांव के लिए, जो मेरे ज़िंदगी बचा है, मैं अपने गांव के समर्पित तजुर्बा यहाँ पे लाना चाहता हूँ और यहाँ काम करना चाहता हूँ।
बहुत अच्छी बात है। एक चीज़ आखिर में यह जानना चाहेंगे, बिहार के और ज़िलों में अररिया ज़िला को आप किस नज़र से देखते हैं और विकास की नज़र से यहाँ के जो राजनेता हैं अब तक, जो जैसे आप अपना पंचायत लीजिए, अपना क्षेत्र लीजिए, जो कि प्रखंड लीजिए, तो उसमें इसमें क्या अंतर है?
देखिए, मैं करीब करीब अपना इन देश की बात करता हूँ, करीब करीब मैं अट्ठाईस और या छब्बीस तकरीबन स्टेट के मैं दौरा किया हूँ इतना कम उम्र में। और मैं समझता हूँ बिहार के और बिहार में सबसे गरीब स्थिति, सबसे कुचला हुआ, सबसे बदहाली दौर हमारा अररिया ज़िला है। और अररिया ज़िला के जो कि प्रखंड है, हम लोग का भाग्य है कि जो कि प्रखंड जो है सबसे ज़्यादा लाचार है, बर्बाद है। यहाँ सबसे ज़्यादा करप्शन है, बिना बिना रिश्वत के कोई काम नहीं होता है। यहाँ तानाशाही है और नौकरशाह है। मैं उसको ठीक करना चाहता हूँ, जहाँ तक मेरे क्षेत्र अधिकार में होगा वो सारे चीज़ को मैं ठीक करवाऊँगा। और मेरा मिशन ही यही है कि गरीब आदमी को उसका हक मिले, मेरा ये मिशन है। और इसके मिशन के साथ मैं आगे बढ़ रहा हूँ। और मैं समझता हूँ कि जनता की दुआ और आशीर्वाद रही, मैं सीट जीतने के बाद मैं सारे मिशन को अपना चल चल करके उसको काम करवाऊँगा।
चलिए, बहुत अच्छी बात है। ये थे हमारे साथ मंजर भाई, जिला परिषद के उम्मीदवार हैं। तो आखिर में हम अपने चैनल के माध्यम से दर्शकों से, क्षेत्रवासियों से यही कहना चाहेंगे, आप किसी की बहकावे में, लालच में ना आकर ऐसा कदम उठाए जिसका खामियाजा सिर्फ आपको नहीं, पूरे क्षेत्र को, पूरे पंचायत को, पूरे इलाके को भुगतना पड़े। बहुत से लोग नासमझी में आके, गलतफहमी में आके गलत कदम उठाते हैं, तो उसका खामियाजा आप सड़कें देखिए, बिजली का व्यवस्था देखिए, आप दूसरे जगह भी जाते हैं, हमारे गांव से हर भाई एक घर, एक घर से, हर घर से एक लड़का, दो लड़का बाहर रहता है। जो राज्य हमारे हिंदुस्तान के दूसरे राज्यों को आप मिलाइए, कितना फ़र्क नज़र आएगा। इसमें सिर्फ नेता की कमी नहीं है, जनता की भी कमी है। हम जिस तरह का नेता चुनेंगे उसी तरह का हमारे क्षेत्र में काम होगा। तो हम चैनल के माध्यम से यही अपील करेंगे, हम ये नहीं कह रहे कि आप इन्हीं को वोट करें, हम बस ये कह रहे हैं कि आप ये सोचकर मतदान करें कि आपके क्षेत्र का विकास कौन कर सकता है, आपके बीच में हर समस्या में, हर दुख सुख में कौन शरीक हो सकता है। इसी के साथ मैं BT News Bihar Muzammil Yazdan.